देखिए, देश में इस वक्त Satta ka Sangram यानी कि लोकसभा चुनाव शुरू हो चुका है और कौन सी सीट पर कौन बाजी मार रहा है, यही समझने की कोशिश में Satta ka Sangram presented by cool stylish fans लेकर हम अलग अलग लोकसभा क्षेत्रों में पहुंच रहे हैं। इस वक्त मध्य प्रदेश की उस सीट पर हम हैं जहां पर मुकाबला बहुत कड़ा माना जा रहा है। एक तरफ मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री रहे Kamal Nath के बेटे नकुलनाथ चुनावी मैदान में है, दूसरी तरफ बीजेपी ने विवेक बंटी साहू को चुनावी मैदान में उतारा है। दो बार विवेक बंटी साहू चुनौती दे चुके हैं Kamal Nath परिवार को, एक बार फिर से बीजेपी ने उन पर भरोसा किया है। क्या है इस सीट की रणनीति, वो भी बात करेंगे और ये भी जानने की कोशिश करेंगे कितना विकास हुआ है। गढ़ कहा जाता रहा है कांग्रेस को इस सीट का, लेकिन विकास कितना हुआ है, लोग यहाँ के क्या सोचते हैं मुद्दों को लेकर, किन मुद्दों पर बात होनी चाहिए, ये सब कुछ जानेंगे। तमाम लोग आप देख रहे हैं हमारे साथ मौजूद हैं। सर नमस्कार, क्या शुभ नाम है आपका?
चुन्नू चौरसिया।
चौरसिया जी, क्या है यहाँ Chhindwara के मुद्दे, क्या है, विकास कितना हुआ है? एक परिवार का गढ़ कहा जाता रहा है, दूसरे कह रहे हैं कि हम इस बार कब्जा कर लेंगे, क्या चल रहा है यहाँ?
देखो, यहाँ पे चौदह के बाद से Chhindwara में कुछ हुआ ही नहीं। कांग्रेस की गवर्नमेंट तो रही नहीं, सिर्फ खाली दो ढाई साल भर Kamal Nath रहा हुआ है। और Chhindwara में विकास के नाम से बोले तो कुछ हो ही नहीं। अभी तो ये स्थिति है, हमारे घर में छह महीने के बाजू में नली भी साफ नहीं हुई है। यानी वार्ड पार्षद तक भी ये समझ के चलिए कि वार्ड पार्षद भी नहीं आते हैं मोहल्ले के अंदर में। बहुत बुरी स्थिति है Chhindwara की। कांग्रेस के कारण बहुत बड़ी दिक्कत वाला काम है। यदि ये सिर्फ खाली एक मध्य प्रदेश के अंदर में खाली एक बार ये सीट है जो Chhindwara की जो है, पैंतालीस साल से यहाँ Kamal Nath जी हैं, लेकिन सिर्फ Kamal Nath जी जीते ही भर हैं। जो उनने कुछ किया है पहले वो किया है, दस साल से उनने कुछ नहीं किया Kamal Nath जी ने यहाँ पे। और इस बार तो ऐसा हो गया है कि उनतीस में से उनतीस सीट भाजपा की मध्य प्रदेश में आने वाली है।
तो क्यों ऐसा लग रहा है आपको? एक तो आप कह रहे हैं कि दस साल से कुछ नहीं हुआ, दूसरा वो गढ़ बताते हैं, अब लोगों के बीच जा रहे हैं Kamal Nath जी, अपने काम के नाम पर बेटे के लिए वोट मांग रहे हैं।
वो आप जो कह रहा है कि अपने बेटे के नाम पे वोट मांग रहे हैं, अब आप भी देख ही रहे हैं कि यहाँ Chhindwara में जितने बड़े बड़े दिग्गज थे सबने Kamal Nath जी का साथ छोड़ दिया, सबने कमल, मतलब कांग्रेस का साथ छोड़ दिया। आज अपने अपने सक्सेना जी जो हैं सारना वाले, क्या तो नाम उनका सक्सेना जी का, अमित सक्सेना जी, जो बहुत बड़े मतलब है बहुत बहुत बढ़िया नेता है वो, वो भी आज उनने भी दामन छोड़ दिया कांग्रेस का। तो कांग्रेस का जीतना अब तो नामुमकिन हो गया है यहाँ पे। Kamal Nath जी हो सकता है बहुत पैसा बांट रहे हैं, अभी सुनने में आया हमको कि दस दस हजार, पंद्रह पंद्रह हजार, बीस बीस हजार लोगों को वोट पे पैसा दे रहे हैं जगह जगह पे, इंटीरियर में, देहात जगह जगह में। तो उसमें कुछ हो जाए, करामत तो हो जाए, बाकी तो कांग्रेस यहाँ से टोटल हारेगी।
कांग्रेस, ठीक। देखिए चौरसिया जी को कांग्रेस यहाँ पर हारती हुई दिख रही है। क्या शुभ नाम है आपका?
अनुज मल्होत्रा।
अनुज, क्या है यहाँ के Chhindwara के मुद्दे क्या हैं? जैसे चौरसिया जी कह रहे हैं दस साल में कुछ नहीं हुआ, पहले तो मुद्दे बताइए क्या क्या है।
यहाँ बड़ा मुद्दा बेरोजगारी और विकास का है। विकास जो सिर्फ सेंट्रल से हो रहा है वही हो रहा है। प्रधानमंत्री आवास बन रहे हैं, जो लोकल में होना चाहिए विकास वो तो हो ही नहीं पा रहा है। हमारे सांसद जी कहते हैं कि ऊपर से हो नहीं पा रहा है। सांसद जी कहते हैं कि मेरे पास कुछ पावर नहीं है कि मैं कुछ कर पाऊँ। तो जब आपके पास पावर नहीं है तो आप सांसद क्यों बन रहे हैं? या तो भाजपा का ही सांसद बनने दीजिए, कम से कम ऊपर से काम तो होंगे। वो तो उनसे कुछ भी बोलो तो यही बोलते हैं मैं कर नहीं पा रहा हूँ क्योंकि सरकार उनकी है, सरकार उनकी है। तो सरकार जिनकी इस बार उनको सांसद बनाएंगे हम।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।